जय गुरुदेव। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप जहाँ कहीं भी होंगे वहाँ आप हमारे द्वारा बताए गए वशीकरण से आनंद उठा रहे होंगे। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, मैं आज फिर आपको बहुत ही शक्तिशाली और पावरफुल वशीकरण आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। ये वशीकरण के द्वारा आप किसी भी स्त्री या लड़की को अपने बस में कर पाएंगे। बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल वशीकरण है। इसको यदि आपने विधि पूर्वक किया तो मेरा भक्तों हंड्रेड परसेंट गारंटी है आपका प्यार आपको मिल जाएगा। ये वशीकरण का भक्तों कोई भी काट नहीं है, ये इतना भयंकर प्रभावशाली है। इसको भक्तों करते करते ही इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आपकी उम्र काफ़ी हो चुकी है और आपको अभी तक आपका प्यार नहीं मिल पाया है, जिस लड़की को आप अपना बनाना चाहते हैं या जिस लड़की से आप प्यार करते हैं वो किसी दूसरे से प्यार करती है, उसकी याद में आप दिन रात परेशान रहते हैं, लेकिन उसके हृदय में आपके लिए कोई भी प्यार नहीं है, वह आपसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करती है, वह आपकी तरफ देखती तक नहीं है भक्तों। तो ऐसी परिस्थितियों में भक्तों आपको परेशान होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। यदि आपने अभी तक लाखों वशीकरण प्रयोग कर चुके हैं और आपको कोई रिजल्ट नहीं मिला है या बहुत ही शक्तिशाली वशीकरण मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं, इसको आप ध्यानपूर्वक पूरा वीडियो देखिए। मेरा वादा है भक्तों आपसे, आपका प्यार आपको मिल जाएगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप शादीशुदा हैं, यदि आपकी पत्नी आपको धोखा देती है, यदि आपकी पत्नी किसी दूसरे व्यक्ति से प्यार करती है, आपको नहीं सपोर्ट करती है, आपके घर परिवार में हमेशा लड़ाई झगड़ा करती है या आपका परिवार लेकर के नहीं चलती है, ऐसी स्थितियों में भक्तों आपका परिवार बिगड़ चुका है, आपको वशीकरण करने की आवश्यकता है। ये वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखें। मेरा वादा है आपसे, आपकी पत्नी आपके हर इशारे पर नाचेगी, आप जैसा कहेंगे वैसा करेगी। भक्तों, आपको जो प्रयोग मैं बताने के लिए जा रहा हूँ यह बहुत ही प्रभावशाली है और तत्काल इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, ये प्रयोग आपको कैसे करना है और किस दिन करना है, इसका रिजल्ट कितनी देर में देखने को मिलता है, तो चलिए हम आपको बता देते हैं। लेकिन भक्तों, इससे पहले यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर दें। इससे भक्तों यह होगा, हम जब भी वीडियो अपलोड करेंगे इसकी सूचना आप तक पहुँचेगी सबसे पहले। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आपको यह प्रयोग भक्तों बुधवार के दिन करना है। बुधवार की रात भक्तों आप किसी भी समय सूर्यास्त के बाद में यह प्रयोग करें। आपको इतनी सामग्री लेकर के भक्तों आपको एकांत स्थान में चले जाना है। यदि आप एकांत में आपका कमरा है तो आप अपने कमरे में भी यह प्रयोग कर सकते हैं।
यदि आप कहीं दूर दराज में जाना चाहते हैं तो आप इतनी सामग्री लेकर के आप दूर भी दराज भी जा सकते हैं। आपको डरना नहीं है और पीछे मुड़कर नहीं देखना है कभी। तो चलिए भक्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ और बता देता हूँ इसमें क्या-क्या सामग्री लगती है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आप देखिएगा भक्तों, सबसे पहले आपको एक चाकू ले लेना है। ये मेरे पास बड़ी चाकू है, लेकिन आपको छोटी चाकू ले लेना है। आपको एक चाकू ले लेना है और आपको दूसरी सामग्री में आपको थोड़ा सा गुलाल ले लेना है। गुलाल को भी मैं अलग रख लेता हूँ। आपको थोड़ा सा ले लेना है या सरसों का तेल, और आपको एक नींबू ले लेना है। देखिएगा भक्तों, और आपको थोड़ा सा सूखा आटा ले लेना है और आपको आटा गीला थोड़ा ले लेना है। इसकी हमें दीपक बनाना है, तो इसको आपको ले लेना है। मैंने इसको पहले से गूंथ करके रख लिया है। और आपको एक रुई की बाती ले लेना है, दो आपको अगरबत्ती ले लेना है और आपको थोड़े से आपको चावल ले लेना है। ये देखिएगा भक्तों, ये एक धूप बत्ती ले लेना है। देखिएगा भक्तों, ये धूप बत्ती है। एक आपको माचिस ले लेना है, तो ये माचिस भी देखिएगा है। आपको एक प्लेन कागज़ ले लेना पड़ेगा। तो देखिएगा भक्तों, यह प्लेन कागज़ भी है। और इसके अलावा भक्तों, एक आपको नीला पेन ले लेना है। तो भक्तों देखिएगा, यह नीला पेन भी हमारे पास रखा हुआ है। आपको इतना सामग्री ले लेना है। उसके बाद में भक्तों, यह प्रयोग कैसे करना है आप बड़ा गौर से देखिएगा। तो हम इस प्लेट को अलग रखे देते हैं। तो देखिएगा भक्तों, आपको सबसे पहले यह ध्यान रखना है, यदि आप कच्ची ज़मीन में इसे बनाते हैं तो आपको वहाँ पे थोड़ा सा गोबर से लिपाई कर लेना है। यदि आपके यहाँ पक्का कमरा है और अगर आपके यहाँ फर्श पड़ी है तो आपको भक्तों कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, आप अपना प्रयोग सीधा कर सकते हैं। ये यहाँ पर मैंने लाल कपड़ा बिछा रखा है, तो आप देख सकते हैं। तो हम सबसे पहले भक्तों आटा ले लेते हैं और आटा से आपको अष्टदल कमल बना लेना है। तो यह कैसे बनाना है देखिएगा भक्तों, इस तरीके से आपको अष्टदल कमल बनाना है। ये गोला टाइप से आपको इस तरीके से बना लेना है और इसमें आठ पंखुड़ियाँ आपको इस तरीके से आपको बना लेना है। तो ये देखिएगा भक्तों, यह एक पंखुड़ी यह बन कर के तैयार हो चुकी है। और इसी तरीके से भक्तों आठ पंखुड़ियाँ आपको बना लेना है। तो भक्तों हम वीडियो को तब तक के रोक देते हैं और आपको हम उसके बाद में जब आठ पंखुड़ियाँ बनकर के तैयार हो जाती हैं, आपको फिर मैं अभी दिखा रहा हूँ। आप लोग बने रहिए वीडियो में। तो ये देखिएगा भक्तों, मैंने अष्टदल कमल को बना लिया है। उसके बाद में भक्तों आपको थोड़े से बीच में यहाँ पे चावल रखना है। तो भक्तों आप देखिएगा, हम यहाँ पे बीच में चावल रखेंगे इस तरीके से। बीच में यहाँ पे आपको थोड़े से यहाँ पे चावल रख देना है। और उसके बाद में भक्तों यहाँ पे थोड़ा सा आपको गुलाल डाल देना है। तो गुलाल भी आपको इस तरीके से रख देना है।
उसके बाद में भक्तों यह जो आपका आटा रखा हुआ है, इस आटे की आपको दीपक बना लेना है। दीपक कैसे बनाना है तो देखिए भक्तों, यह गोल गोल आपको इस तरीके से गोला से बना लेना है और गोला बनाने के बाद में आपको सिर्फ कुछ नहीं करना है, अंगूठा को बीच में डाल करके और आप इस तरीके से इसको दबा दीजिएगा। ये एक दीपक की तरह बन करके तैयार हो जाएगी। ये देखिएगा भक्तों कितनी अच्छी बन चुकी है। इसमें आपको थोड़ा सा डाल देना है सरसों का तेल। तो ये मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है सरसों का तेल और इसको तब तक भक्तों अलग रख देना है, अभी इसके ऊपर नहीं रखना है। उसके बाद में भक्तों आपको एक यंत्र बनाना है। यंत्र कैसे बनाना है ये हम आपको स्क्रीन पर दे रहा हूँ, इसको आप देख करके आप इस यंत्र को आप बना लें। यहाँ यंत्र के बीच में आपको अपने प्रेमिका का नाम डालना है। यदि आप किसी स्त्री के ऊपर कर रहे हैं तो आपको उस स्त्री का नाम डालना है। यदि आप किसी लड़की के ऊपर यह प्रयोग कर रहे हैं तो आपको उस लड़की का नाम डालना है। यहाँ पे मैंने आपको सिर्फ दिखाने के लिए और समझाने के लिए आपको यहाँ पे भक्तों मैंने रेनू डाल दिया है, तो आप अपने हिसाब से अपना नाम डाल दें। ये देखिएगा, ये यंत्र मैंने पहले तैयार करके रख लिया था। तो इस तरीके से आपको यंत्र को बना लेना है। ये यंत्र बनाने के बाद में भक्तों इस यंत्र को आपको यहाँ पे रख देना है। जो गुलाल रखा हुआ है इसी गुलाल के ऊपर आपको इस तरीके से रख देना है। और रखने के बाद में भक्तों जो आपका दीपक है इसको आपको यहाँ पे रख देना है ऊपर से इसके। उसके बाद में भक्तों आपको धूप बत्ती को ले लेना है। धूप बत्ती को आपको दीपक के दाहिने तरफ रख देना है इस तरीके से। उसके बाद में भक्तों दीपक में आपको रुई की बाती डाल देना है। तो रुई की बत्ती को इस तरीके से कर लेना है और इसमें इस तरीके से इसको डुबा देना है। उसके बाद में भक्तों यह दीपक को जला देना है। तो ये जब तक डूब रही है तो देखिए भक्तों यह डूब चुकी है। और डूबने के बाद में तो दीपक मैं जला देता हूँ फटाफट। वीडियो पूरा देखना भक्तों, आपका प्यार आपको मिल जाएगा, मेरा वादा है आपसे। वीडियो को स्किप मत करना, यदि आप स्किप कर देंगे तो वीडियो आपको समझ में नहीं आएगा। तो भक्तों आप देखिएगा। उसके बाद में भक्तों आपको अगरबत्तियों को जला देना है। इस तरीके से आप अपनी कोहनी में यहाँ पे हाथ लगा करके और आपको अगरबत्तियों को लगा देना है। इस तरीके से अगरबत्तियों को आपको इस तरीके से लगा देना है। उसके बाद में भक्तों जो यहाँ पे धूप बत्ती रखी हुई है, इस धूप बत्ती को भी आपको जला देना है। और उसके बाद भक्तों क्या करना है तो आप देखते रहिए वीडियो पूरा। हिला देना है आपको थोड़ा सा ये, ताकि इसका धुआँ बन जाए। और उसके बाद में यहीं पे आपको स्थापित कर देना है। तो उसके बाद में भक्तों आप जिस किसी लड़की या स्त्री को अपने बस में करना चाहते हो उसका आपको केवल 21 बार आपको अंतर मन में नाम लेना है। आप जिस वक्त उस स्त्री या उस लड़की का अपने अंतर मन में उसका नाम ले रहे हो, उस समय भक्तों उसका चित्र आपको अपने दिमाग में बसा के रखना है। बस इतनी सी प्रक्रिया आपको करना है। उसके बाद में जैसे ही भक्तों 21 बार पूर्ण हो जाए, उसके बाद में आपको नींबू ले लेना है और नींबू को काट करके भक्तों इसकी बलि चढ़ा देना है। आपको कैसे काटना है तो आप देखिएगा, यहाँ पे आप रख लीजिएगा। उसके बाद में आप जिस स्त्री या लड़की को अपने बस में करना चाहते हो उसका आपको एक बार नाम लेकर के और नींबू को काट देना है। आपको सिर्फ समझाने के लिए मैं जैसे रेनू के ऊपर कर रहा हूँ, तो भक्तों मैं रेनू का नाम बोल करके नींबू को काट रहे हैं। तो देखिएगा भक्तों कैसे काटना है। रेनू, तो इस तरीके से आपको करके और आपको नींबू को इस तरीके से भक्तों आपको काट देना है। तो ये देखिएगा भक्तों। और उसके बाद में भक्तों जो गुलाल रखा हुआ है, इस गुलाल को आप लेकर के आप नींबू के बीचों बीच में इस तरीके से थोड़ा लगा देंगे। और भक्तों यह प्रक्रिया बस आपको करना है भक्तों। उसके बाद में भक्तों यह यंत्र आपका चैतन्यमय हो जाएगा। यह जो दीपक आपका जल रहा है इसे जलते रहने देना है। यह दीपक जैसे ही बंद हो आपको अपना यंत्र को उठा लेना है। यंत्र को उठा करके भक्तों आप कहीं एकांत स्थान में इसे करीब एक फुट गड्ढा ज़मीन में खोद देना है और ज़मीन के गड्ढे में आपको इस यंत्र को सीधा सीधा करके रख देना है। ऊपर से आपको मिट्टी तोप देना है। इतना करके भक्तों जो भी आपके पास चप्पल या जूता हो उस जूता या चप्पल से आपको एक बार उसी के ऊपर पटक देना है। फिर चुपचाप अपने घर को चले आइएगा और पीछे मुड़कर नहीं देखना है भक्तों। और देखिएगा भक्तों उसके आधे घंटे के बाद में भक्तों इसका ऐसा प्रभाव शुरू होता है कि जिस किसी लड़के के ऊपर या स्त्री के ऊपर आपने यह प्रयोग किया है वह बेचैन हो उठती है, आपकी यादों में बहुत तड़पने लगती है, वह आपसे मिलने के लिए बहुत ही बेताब हो जाती है। यदि उसके पास फ़ोन है तो वह फ़ोन करती है, अगर फ़ोन उसके पास नहीं है तो वह आपको मिलने के लिए बुलाती है। अगर आप नहीं जाते हैं तो उस वक्त स्वयं आपसे मिलने के लिए आएगी और आपसे प्यार से बात करती है। और यदि आपकी पत्नी है तो वह जीवन भर आपके साथ रहती है। यदि आपकी पत्नी नहीं है, प्रेमिका है, तो वो भी आपसे विवाह करने के लिए आतुर हो जाएगी। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यह प्रयोग ऐसे किसी के ऊपर ट्राई नहीं करना है आपको। यदि ऐसे किसी के ऊपर आपने ट्राई कर दिया तो भक्तों आप चक्कर में पड़ सकते हैं। तो यही सुझाव है आपसे, आप ऐसे किसी के ऊपर प्रयोग न करें। यदि आपको आवश्यकता पड़े आप इस प्रयोग को तभी करें। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, ये इस तरीके से आप अपने प्यार को पा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम फिर मिलते हैं भक्तों आपसे अगले वीडियो में एक और वशीकरण लेकर, और तब तक के लिए आप सभी को प्यार भरा जय गुरुदेव।